Hello friends, welcome to Career Study online coaching series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एजेस के क्वेश्चन की। तो एजेस के क्वेश्चन के लिए अलग अलग ट्रिक्स हैं और एक क्वेश्चन को आप लगभग तीन से चार ट्रिक्स से सॉल्व कर सकते हो, लेकिन जो भी ट्रिक्स हैं वो परमानेंट नहीं है। एक क्वेश्चन में लगता है ट्रिक, दूसरे में नहीं लगता है, तो वहाँ पर यहाँ पर हम इस तरह के ट्रिक्स नहीं डिस्कस करेंगे। हम सिर्फ एक ट्रिक करेंगे और उसी से आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। और वो जो ट्रिक है तो स्टार्ट करते हैं पहले वीडियो से। इसमें हम क्या करेंगे कि जो भी एजेस के क्वेश्चन है उसमें हमने दो इक्वेशंस बनानी है, टू इक्वेशंस बनेगी और जो भी क्वेश्चन होता है एजेस का उसमें टू इक्वेशंस बनती ही बनती हैं, तभी हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो आपको बस वो दो इक्वेशंस बनानी है और जो ऑप्शंस हैं वो उसमें पुट करने हैं, आसानी से क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। अब वहां पर आप एक और थोड़ा माइंड का अगर अच्छे से यूज करते हो तो होगा क्या कि आप एलिमिनेट कर सकते हो कुछ ऑप्शंस को। वो कैसे एलिमिनेट होंगे? वो इक्वेशन से ही एलिमिनेट होंगे, यानी कि सबसे पहला काम आपका इक्वेशन का ही होगा। तो आप एजेस का क्वेश्चन लगभग 20 सेकंड में कर सकते हो और 20 सेकंड में अगर एक क्वेश्चन हो रहा है तो वो भी अच्छी बात है। कुछ क्वेश्चन हमारे 20 सेकंड में होंगे, कुछ 10 सेकंड में हो जाएंगे, कुछ 30 सेकंड में होंगे। तो एट एवरेज अगर हम बात करें 25 सेकंड में एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए। अब यहाँ पर हम क्वेश्चंस को देखते हैं। सबसे पहला हमारे पास क्वेश्चन है, the age of father and son is 56 years. After 4 years the age of the father will be 3 times of the son. Their current age are. तो क्वेश्चन क्या है कि the age of father, father और एज जो सन है उनकी एज टोटल एज है 56 ईयर और 4 साल बाद क्या हो जाएगा, फादर की एज 3 टाइम रह जाएगी, 3 गुना रह जाएगी सन की एज का। तो हमने बताना है कि उनकी करंट एज क्या है। तो दो चीज़ें यहाँ पर, एक फादर है उसको हमने एक्स मान लिया एंड सन है उसको हमने वाई मान लिया। अब यहाँ से बनेगी दो इक्वेशंस। फर्स्ट लाइन क्या है, the age of father and son is 56 year, यानी कि x plus y is equal to 56। And second क्या है, आफ्टर 4 ईयर। तो पहले यही चीज देखेंगे, आफ्टर 4 ईयर पहले तो क्या हो जाएगा, x कितना बन जाएगा, x plus 4 and y बन जाएगा y plus 4। After 4 year the age of the father will be 3 time, तो father is equal to son into 3। ठीक है, ये बिल्कुल सिंपल सा था। इक्वेशन कैसे बनी, फर्स्ट लाइन में था फादर एंड सन कितने हैं, 56 ईयर के हैं, x plus Y आ जाएगा 56। सेकंड इक्वेशन क्या बन रही है कि आफ्टर 4 ईयर, तो अगर आज की डेट में कोई 20 ईयर्स का है तो 4 ईयर बाद कितना हो जाएगा, 24 ईयर्स का। यानी कि आज की डेट में अगर कोई एक्स ईयर्स का है तो 4 साल बाद हो जाएगा वो एक्स प्लस 4 ईयर्स का। तो बस वही हमने यूज किया और उन्होंने कहा था कि 4 ईयर आफ्टर क्या हो जाएगा, फादर सन का 3 टाइम हो जाएगा। बस वो दोनों इक्वेशंस बन गई। अब हमने क्या करना है, ऑप्शंस इसमें पुट करने हैं। अब कई बार क्या होता है कि ऑप्शन काफी इजी होते हैं, आपको ज्यादा सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है अगर क्वेश्चन जो है वो एग्जाम जो है उन्होंने बिल्कुल सिंपल करके डाला हुआ है। और अगर टफ है तो क्वेश्चन वही होते हैं लेकिन ऑप्शन में थोड़ा इस तरह से होता है कि बिल्कुल मैचिंग करते होते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखें Twelve plus forty four first equation में पुट करेंगे, x कितना पुट करेंगे, x है फादर, तो फादर ट्वेल्व ईयर्स का तो नहीं होगा, फोर्टी फोर ईयर्स का होगा, तो forty four plus twelve is equal to fifty six, ठीक है, ये बन जाएगा fifty six. Sixteen plus forty two fifty eight, यानी कि ये तो वैसे ही गलत हो गया ऑप्शन ही। सिक्सटीन प्लस फोर्टी एट ये भी फिफ्टी फोर बना, ये भी गलत हो गया, एंड ये भी फिफ्टी फोर बन रहा है, तो ये भी गलत हो गया। तो यहाँ पर अगर इतना इजी उन्होंने ऑप्शन डाले हैं तो इक्वेशन के तौर पर काफी इजी हो जाता है उनको सॉल्व करना, बहुत ज्यादा इजी हो गया। क्यों हुआ इजी? क्योंकि यहाँ पर इक्वेशन ही सेटिस्फाई नहीं हो रही है। अगर आप स्टैंडर्ड तरीके से सॉल्व करोगे x plus y fifty six, दूसरी इक्वेशन इसको भी इक्वेशन में सॉल्व करोगे, क्योंकि यहाँ से बनेगा थ्री वाई प्लस ट्वेल्व, फिर y को एक तरफ लेकर आओगे, फिर एलिमिनेशन मेथड लगाओगे, उसके बाद x की वैल्यू आएगी, तो वैल्यू तो आ जाएगी लेकिन काफी टाइम उसमें लगेगा। तो आप सीधे इक्वेशन बनाओ और उनको सॉल्व नहीं करना है, बस ऑप्शन पुट करने हैं। तो अगर तो इतने इजी हैं, देखो यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन में ही हमारा सॉल्व हो गया, लेकिन अगर थोड़े डिफरेंट होते आ, आ, इस तरह के आते कि फर्स्ट इक्वेशन सेटिस्फाई हो रही है, सेकंड इक्वेशन नहीं हो रही है, तब आपने क्या करना था, जैसे फर्स्ट है, फर्स्ट ऑप्शन है ट्वेल्व एंड फोर्टी फोर, तो पुट करेंगे forty plus four plus twelve is equal to fifty six. After four year forty four बन जाएगा फोर्टी एट, एंड हमारा जो ट्वेल्व है वो बन जाएगा ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन, और कांस्टेंट वैल्यू है थ्री, तो सिक्सटीन इंटू थ्री फोर्टी एट, यानी कि ये करेक्ट है। यहाँ भी करेक्ट हुआ forty four plus twelve fifty six, and यहाँ भी करेक्ट हो गया forty eight is equal to sixteen into three, ये करेक्ट हो गया। अब हम कोई एग्जाम्पल लेते हैं कि ऑप्शन में आपको ये ना होकर कुछ और होता। फॉर एग्जाम्पल आपके पास होता थर्टी प्लस सिक्सटीन, ठीक है, तो हम ऑप्शन ये वाला उठाते हैं। अब थर्टी प्लस एंड सिक्सटीन है, यानी कि फादर की एज थर्टी है और सन की एज सिक्सटीन है, तो ट्वेंटी सिक्स, सॉरी इसको फोर्टी कर लेते हैं क्योंकि थर्टी प्लस सिक्सटीन फिर भी हमारा ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा, तो फोर्टी प्लस सिक्सटीन करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर पुट करेंगे फोर्टी प्लस सिक्सटी सिक्सटीन, तो वो तो हमारा फिफ्टी सिक्स बन जाएगा, यानी कि फर्स्ट इक्वेशन सेटिस्फाई होगी। और अगर ऑप्शन उन्होंने थोड़े डिफरेंट डाले हुए हैं, मुश्किल डाले हुए हैं, तो ऐसा ही होगा, आपके पास फर्स्ट इक्वेशन हर ऑप्शन से सेटिस्फाई होगी, लेकिन जो सेकंड सेटिस्फाई करेगा वही हमारा आंसर होगा। अब यहाँ पर अगर हम देखें प्रेजेंट एज अगर 40 है तो आफ्टर फोर ईयर कितनी हो जाएगी, 40 plus four forty four, that is equal to present age son की अगर 16 है तो आफ्टर फोर ईयर कितनी हो जाएगी, 16 प्लस फोर ट्वेंटी, और कांस्टेंट वैल्यू कितनी है इक्वेशन में इंटू थ्री, तो ट्वेंटी इंटू थ्री हो जाते हैं सिक्सटी, लेकिन हमें चाहिए फोर्टी फोर, तो ये गलत हो गया। ठीक है, ये हमने एक्स्ट्रा एग्जाम्पल लिया, ऑप्शन में आपको ये एग्जाम्पल है, वो तो फर्स्ट इक्वेशन में ही कट हो गए, लेकिन अगर ना कट होते तो आपने वो वाला ऑप्शन उठाना है जो दोनों तरफ से सेटिस्फाई हो जाए, दोनों इक्वेशंस में वो इक्वल आ जाए।
सेकंड में आपको क्लियर हो जाएगा, सेकंड उसी तरह का है, इसमें आपको ऑप्शन से नहीं होगा, ऑप्शन जो है वो दोनों इक्वेशन में पुट करने पड़ेंगे, एक ही ऑप्शन से नहीं होगा। Ram age is three times of Ajay. अब राम की एज है वो थ्री टाइम है अजय की एज का। तो दो लोग हैं यहाँ पर, एक है राम, उसको हमने एक्स मान लिया, एक है अजय, उसको हमने वाई मान लिया। Ram age is three time of Ajay, यानी कि x is equal to y into three. In twelve years, यानी कि बारह साल में क्या हो जाएगा कि x कितना बन जाएगा, x प्लस ट्वेल्व, और y कितना बन जाएगा, y प्लस ट्वेल्व। तो in twelve years Ram age will be double of Ajay, यानी कि जो ये राम की एज है वो कितनी बन जाएगी, अजय की एज का टू टाइम्स, दो गुना बन जाएगी। तो हमारी इक्वेशंस जो है यहाँ से बन गई। क्या इक्वेशंस थी कि Ram age is three time of Ajay, यानी कि जो राम है जिसको हमने एक्स माना है वो अजय की एज का थ्री, तीन, तीन गुना है। और बारह साल बाद क्या हो जाएगा, पहले बारह साल बाद तो जो x है वो आज की डेट में जो x है वो x प्लस ट्वेल्व बन जाएगा और जो y है वो y प्लस ट्वेल्व बन जाएगा। और अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बारह साल बाद क्या होगा, राम की एज बन जाएगी दो गुना अजय की एज का, तो हमने उसको टू से मल्टीप्लाई कर लिया। अब हमसे पूछा है राम्स प्रेजेंट एज, यानी कि जो भी हमें ऑप्शन दिए हैं वो किसके दिए होंगे, राम के दिए होंगे, क्योंकि जब उन्होंने आंसर में हमसे पूछा ही राम है तो ऑप्शन भी राम को रिलेटेड होंगे, यानी कि राम किसको माना है, एक्स को। तो जो भी ऑप्शन दिए हैं वो हमें दिए हैं एक्स के। तो फर्स्ट ऑप्शन है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन यहाँ पुट करेंगे, twenty seven is equal to three into three constant है, वाई की वैल्यू हमें ऑटोमेटिकली यहाँ से मिल जाएगी, थ्री इंटू नाइन होते हैं ट्वेंटी सेवन। अब आफ्टर ट्वेल्व ईयर क्या बनेगा, ट्वेंटी सेवन का बन जाएगा thirty nine is equal to nine का क्या बन जाएगा, नाइन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन इंटू टू होते हैं फोर्टी टू, हमें चाहिए था थर्टी नाइन, नहीं हुआ इक्वल, ये ऑप्शन गलत हो गया। सेकंड है thirty two, thirty two is equal to three into, अब इसको अगर हम <clears throat> सॉल्व करेंगे तो ये जो है करेक्ट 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 नहीं कट होगा किसी से भी, क्योंकि टेन इंटू थ्री थर्टी होते हैं, फिर eleven into three thirty three होते हैं, ये पॉइंट्स में आएगा। तो आप पॉइंट्स वाले को छोड़ सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि पॉइंट्स वाला आंसर नहीं हो सकता, लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या होता है कि पॉइंट्स में आंसर जो होता है वो हमें सॉल्व करके नहीं मिलता है करेक्ट आंसर। तो हम पॉइंट वाले को जिस जहां पर हमें पॉइंट में वैल्यू मिल रही है उसको हम स्किप कर देंगे, बाद में अगर हमें बाकी किसी में आंसर नहीं मिलता है तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि इसको हमने स्किप किया है, हो सकता है यहाँ पर बाद में आंसर मिल जाए। नेक्स्ट ऑप्शन है थर्टी सिक्स, तो thirty six is equal to equation यही है, x is equal to y into three, तो x आ गया thirty six is equal to twelve into three, यानी कि ट्वेल्व हमें ऑटोमेटिकली मिल गया। अब आफ्टर ट्वेल्व ईयर क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स बन जाएगा, thirty six plus twelve forty eight is equal to constant value है टू, और यहाँ पर y कितना था ट्वेल्व, तो टू इंटू, अब इसमें हम y की जब वैल्यू ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व फोर्टी ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर इंटू टू फोर्टी eight होते हैं, यानी कि इक्वल हो गया, तो दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई होगी, ये हमारा आंसर है, थर्टी सिक्स हमारा आंसर आ जाएगा।
ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा होता है। अगर आप ऑप्शन से करते हो, कुछ ऑप्शन स्किप हो जाते हैं और कुछ ही हमें सॉल्व करने होते हैं। कई बार क्या होता है, फर्स्ट ऑप्शन जो हमने ट्राई किया वहीं पर हमें आंसर मिल जाता है, तो आपका लक है, ज़्यादा जल्दी भी हो सकता है या ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्वेंटी से थर्टी सेकेंड लग सकते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन है, ten years ago Rita's mother was four time to her, after ten year the mother will be twice to her. अब यहाँ पर तीन कंडीशंस हैं, एक तो हो गया प्रेजेंट, एक हो गया टेन इयर्स एगो, एक हो गया आफ्टर टेन इयर्स। तीन चीजें हैं यहाँ पर इस क्वेश्चन में, क्योंकि हमसे पूछा है प्रेजेंट एज, ऑप्शन में दिया है एक टेन ईयर एगो का, एक टेन ईयर आफ्टर का। तो यहाँ पर देखते हैं, हमने मान लिया Rita's mother was four time to her, यानी कि मदर जो है वो है एक्स और रीता है वाई, ठीक है, एक्स एंड वाई। तो टेन ईयर क्या हो जाएगा, दस साल पहले क्या हो जाएगा, ये होगी एक्स माइनस टेन और ये होंगे वाई माइनस टेन, और मदर जो है वो फोर टाइम है डॉटर के, तो x minus ten is equal to y minus ten is into four. After ten year क्या होगा, एक्स प्लस टेन और ये बनेगा वाई प्लस टेन, लेकिन ये कितना रह जाएगा, टू टाइम रह जाएगा। ये इक्वेशंस बन गई दो, ये प्रेजेंट कंडीशन है। अब how old is Rita now, Rita को हमने वाई माना है और रीता की एज ये दी होगी, सिंपली एक बार फाइव दी है, एक बार टेन दी है, ट्वेंटी एंड थर्टी। फाइव वाली तो वैसे ही कैंसिल होगी क्योंकि फाइव में से टेन माइनस करेंगे माइनस फाइव आएगा, और ऐसा कभी नहीं हो सकता कि नेगेटिव में एज हो, क्योंकि एज में नेगेटिव नहीं होता। जीरो भी अगर आप लेते हो तो वो भी गलत हो जाता है, जीरो से ऊपर ही होनी चाहिए, तो नेगेटिव में नहीं हो सकती एज, ये गलत हो गया। सेकंड है टेन, ये भी गलत हो जाएगा क्योंकि टेन माइनस टेन जीरो आएगा, तो zero is equal to four into zero होगा जीरो, तो मदर की एज भी जीरो आएगी, ऐसा नहीं हो सकता। थर्ड है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी माइनस टेन ये बन जाएगा, वाई की एज में पुट करना है हमने, ट्वेंटी माइनस टेन ये बनेगा टेन, तो ten into four is equal to forty, यानी कि मदर की एज फोर्टी आएगी ऑटोमेटिकली। हमने ये जो ट्वेंटी है ये वाई में पुट करना है क्योंकि ये एज दी है रीता के लिए। अब आफ्टर टेन ईयर क्या हो जाएगा, फोर्टी है, ये यहां पर आकर फिफ्टी होगा और आगे जाकर ये बनेगा सिक्सटी, क्योंकि टेन टेन ईयर का गैप है, यहां से फोर्टी से फिफ्टी, फिफ्टी से सिक्सटी। और जो ये रीता की एज है ये है ट्वेंटी, आफ्टर टेन ईयर बन जाएगी ये थर्टी, तो थर्टी इंटू टू सिक्सटी ही होते हैं, तो हमारा ये आंसर सही हो गया। नेक्स्ट भी पुट करके देख लेते हैं, अगर आपको डाउट है कि कोई गड़बड़ हो सकती है तो थर्टी है, thirty minus ten twenty, twenty into four eighty, यानी कि मदर की एज आएगी एट्टी।
रीता की एज थर्टी थी, आफ्टर टेन ईयर हो जाएगी फोर्टी, फोर्टी इंटू टू कितना बनता है एट्टी। मदर की एज टेन ईयर पहले भी एट्टी थी और टेन ईयर बाद भी एट्टी है, ऐसा नहीं हो सकता, तो ये भी गलत है। तो हमारे पास सी आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the sum of ages of Ram and Mohan is forty five year. Ram को मान लेते हैं एक्स एंड मोहन को मान लेते हैं वाई, तो एक्स प्लस वाई कितना है forty five. Five years ago the product of their ages was, यानी कि x minus five into y minus five, पाँच साल पहले की बात है तो माइनस कर लिया, प्रोडक्ट ऑफ their ages यानी कि मल्टीप्लाई किया, was four time is equal to four into the age of Ram that time, कि उस टाइम जितनी एज ऑफ राम थी, तो राम की एज कितनी है उस टाइम, एक्स है, एक्स माइनस फाइव, तो four into x minus five. तो देयर करंट एज इज, अब करंट एज पूछी है, एक थर्टी फाइव दी है एक टेन दी है, हमने डिसाइड करना है कि किसको थर्टी फाइव पुट करना है किसको टेन। राम एंड मोहन की एज जो है फोर्टी फाइव है, five years ago product of their age was four time the age of Ram. तो हम किसी को भी पुट कर सकते हैं जिसको भी हमें लगे, तो एक को थर्टी फाइव पुट करते हैं प्लस टेन बन जाएगा forty eight, forty five, thirty five minus five twenty five into ten minus five five is equal to four into x minus five कितना है ट्वेंटी फाइव, तो twenty five into four hundred, twenty five into five one twenty five, गलत हो गया ये। सेकंड है थर्टी सिक्स प्लस नाइन, वो भी फोर्टी फाइव होता है, लेकिन थर्टी सिक्स माइनस फाइव कितना बनेगा thirty one, five nine minus five बनेगा, ये बन जाएगा फोर, ठीक है, that is equal to four into और एक्स माइनस फाइव कितना है थर्टी वन है, क्योंकि एक्स है thirty six, thirty six minus five thirty one, तो हमारा ये आ गया answer. Simply thirty one into four is equal to four into thirty one, तो ये आंसर आ गया। तो ये जो है इस तरह से आप फाइंड कर सकते हो, काफ़ी इजी तरीका है। अब दो ही ऑप्शन सॉल्व किए हमने, थर्ड को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको लगता है आपके लिए सॉल्व करके बता देते हैं कि थर्ड हमारा आंसर नहीं आ सकता। Thirty nine plus six is equal to forty five, thirty nine minus five ये बन जाएगा thirty four into four is equal to four constant है, नहीं six minus four, six minus five बनेगा वन। अब यहाँ क्या बनेगा, फोर कांस्टेंट है और थर्टी फोर, तो thirty four into one is equal to four into thirty four, ऐसा नहीं हो सकता, तो ये भी गलत होगा। तो हमारे पास ये सेकंड बी जो ऑप्शन है, और क्या कर सकते हैं यहाँ पर। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास, Arun is twice old as Rahul was two years ago. तो यहाँ से दो इक्वेशंस बनेगी, अरुण को हमने मान लिया एक्स, राहुल को मान लिया वाई। तो Arun is twice as old यानी कि x is equal to two into y minus two जितना कि वो दो साल पहले था। राहुल y है, y माइनस टू जितना था उसका डबल है अरुण एट प्रेजेंट। एंड उनका डिफरेंस कितना है, difference of their age is two years, यानी कि x minus y is equal to two. तो पुट करेंगे, हमें पूछा है अरुण की प्रेजेंट एज, यानी कि हमने x की वैल्यू पुट करनी है, तो टू क्या बनेगा, फर्स्ट है two, two is equal to two into two minus two या थ्री माइनस टू। तो ऐसा तो नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर जब हम पुट करेंगे two minus three is equal to minus one, तो वो गलत हो गया। सिंपल था, x की जगह हमने टू पुट किया और यहाँ पर क्या आया, y की वैल्यू ऑटोमेटिकली आ गई three, three minus two into two. ये हमने इक्वेशन से ही फाइंड कर लिया कि जब थ्री माइनस टू करेंगे वन आएगा, वन इंटू टू होता है टू, तो ये तो हमें खुद सेटिस्फाई करनी है, तो हमें y मिला थ्री, x मिला टू, वो गलत हो गया। सेकंड ऑप्शन है b है eight, eight is equal to two into, तो ये बन जाएगा यहाँ पर टू माइनस करना है और हमें चाहिए फोर, तो सिक्स माइनस टू, ठीक है, simply eight is equal to two into six minus two, क्योंकि सिक्स माइनस टू बनेगा फोर, फोर इंटू टू एट होता है, यानी कि y की होगी सिक्स, x की होगी एट। अब यहाँ पुट करते हैं eight minus six is equal to two, दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई होगी तो हमारा आंसर यही है, बिल्कुल सिंपल सा। अब हमारे पास एक क्वेश्चन ये है, सिक्स्थ क्वेश्चन है, x is much younger to y as he was older to z, if age of y and z is 48 years, what is the age of x? यानी कि x जो है वो y से उतना ही छोटा है जितना कि वो z से बड़ा है, यानी कि सिंपली यहां से क्या बनेगा, y माइनस एक्स उतना ही है जितना कि x माइनस z है, ठीक है। यहां पर ऑप्शन उठाने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सिंपल है ये। अब सिंपली अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, z इस तरफ आएगा, y प्लस z बनेगा, x उस तरफ जाएगा, x प्लस x बनेगा, तो y plus z is equal to two x. Y plus z इन्होंने दिया हुआ है कि if age of y and z is 48 years, y plus z कितना आएगा 48, तो टू एक्स, x कितना आ जाएगा 24, तो x बनेगा 24। तो ये आपके कुछ एजेस के क्वेश्चन थे और काफी सिंपल है, बस आपको दो इक्वेशन बनानी है वहां से। अगर आप इक्वेशन सही बना लेते हो तो फिर आपका क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाता है। तो आई होप आपको एजेस के क्वेश्चन समझ आ गए होंगे। तो हम नेक्स्ट टाइम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.